ओम सरमंगल मांगल शिवे शर्वार्थ शादि के, शरण्ये त्रियंबिके गारी नाराणी नमोस्तुते आज नौरात्री के साथ बे दिन हम ग्यारवे अध्याय का पाट कर देंगे ग्यारवाद ध्याय भक्ती, मुक्ती तथा आगहमी चेंता के निवारण के लिए किया जाता है तिशी बोले हे देवी जी ने जब दैते राजी महा असुर्शुम्म का बद कर दिया तब इंद्रादिक सभी देवता अगनी को मुख्य करके अपने मनुरत सिद्धी के लाव से सभी दिशाओं को दंपाती हुए, कमलों से प्रकाशित करती हुए उस कात्याय ने देवी की इस्तुती करने लगे देवता बोले, हे शर्णागतों के संकट निवारणी देवी हम पर प्रसन्द हो ये, हे सारे जगत की माता, हे विश्वेश्वरी, विश्व आप हो, हे देवी आपने इस सारे जगत को मोहित कर रखा है, प्रत्वी पर आपकी प्रसन्दा से ही मुक्ती का लाव होता है, हे आपकी स्थूती क्या हो सकती है, आप तो स्थूती से परे हो, एवं परावाडी हो, जबकि आप सबको आधार, एवं स्वर्गी की मुक्ती देने वाली हो, इसी से आपकी स्थूती होएगी, आपकी स्थूती के लिए अन्य कौन सी उस्तम उयुक्तियां है, सारे जनों की हि ये रचर की सौमनी हो आप ही एक मात्र जगत की आधार हो प्रथ्वी सरूप से विराज नहीं हो देवी जी आपका पराक्रम अलंग नहीं हैं आप ही जो जलस रूप में स्थेष होकर इस सारे विश्व को तरप्त कर रही हो अनंत पराक्रम वाली आप ही वैश्णवी शक्ती हो विश्व भर का परंबीज माया ओभी इस्थानों के इक्रम में बदल देने वाली विश्व के संगहार में शक्ती रूप हे नारहनी देवी आपको नमस्कार हो हे देवी आप सभी मंगलों को देने वाली मंगला हो सभी अर्थों को सिद्धी देने वाली शिवा हो शंडागत रक्षक हो तीन नेत्रों वाली हो हे गोरी नारहनी आपको नमस्कार हो आप ही द्रश्टी इस्थित इवं संगहार करने में सनातेरी शक्त आप गुणमई और गुणों का आधार हो ए नाराणी देवी आपको नमस्कार हो शरण में आये हुए दीन दुखियों की रक्षा करने में सलंगन सबके संकट निवारन करने वाली नाराणी देवी आपको नमस्कार हो हंसों से जुते हुए बिमान पर विराज मान भ्रह्माणी की रूप को धारन करने वाली कुष मिस्तरि जल छड़कने वाली नाराणी देवी आपको नमस्कार हो महेश्वरी के स्वरूप से त्रसूल चंद्रमा और सर्पों को धारन करने वाली महा व्रशप पर बैठने वाली नारणी आपको नमस्कार हो मोर तथा मुर्गों से आपरत महा शक्ती को धारन करने वाली महा पाप रहित कौमारी रूप में इस्थे थे नारणी आपको नमस्कार हो, शंख चक्र गदा शांग इन उत्तम अस्त्रों को धारण करने वाली बैश्णमी सक्ती रूप प्रसन्न हो, है नारणी आपको नमस्कार हो, हात में बहंकर शंख चक्र धारण की ये दानों पर प्रत्वी उठाय हुए 12 रूप धारणी छिवे, न नारणी आपको नमस्कार हो, भयानक नर्सिंग का रूप धारण करके दैतियों का बत करने के लिए उद्धम शीलेत लोकी की रक्षा करने में परायन नारणी आपको नमस्कार हो, हजार अजुवल नैत्र धारण करने वाली, किरिट धारणी, माहा बजर धारणी, बत्ता शक्ति नारणी आपको नमस्कार हो शिब्दूती के सवरूप से द्याट्यों में बड़ी सेनक अनास करने वाली महानांद करने वाली भयंकर रूप वाली नारणी आपको नमस्कार हो भयानक दाड़ों से भयानक मुख वाली मुंद मालाव से शोभायमान मुंदों का मंधन कर परने वाली चामुंदा नाराणी आपको नमस्कार हो लक्षमी लज्जा महा विद्या स्रद्ध पुष्टी स्वधा द्रवा महा रात्री महा विद्या हे नाराणी आपको नमस्कार हो मेधा सरस्वती वरा एश्वर रूपा पार्वती महा काली सैयम सीला सर्व स्वामनी हे न कि सुन्दर है हमारी सभी भैयों से रक्षा करो कि आपको नमस्कार हो जो देत्यों को तेज हनन कर देता है आपका घंटा जैसे माता अपने पुत्रों को पापों से बचाती हैं वैसे हैं हमारी रक्षा करें है चंडी के आपके हातों की तलवार जो असरों के खून तथथ 24 लथपत हो रही है वह हमारा मंगल करें हम आपको प्रणाम करते हैं है देवी जब आप प्रसन होती हो तो सभी रोगों को नश्ट कर देती हो आप क्रोद करने पर सभी मनोरत इमकामनाए नाश करती हो आपके आश्रतपोरसों कोई संकट नहीं आता अपितु आपके आश्रतपुरस दूसरों को भी आश्रत देते हैं हे देवी आपने जो आज इंधर्म द्वेशी महादैत्यों कर नाश किया है इसमें अपने अन्य रूपों को अने को शक्ति में विभक्त करके किया हैं हैं अंबी के आपके सिवाएं और दूसरा कौन ऐसा कर सकता है विद्याओं में विचारों के दीपक रूप सस्त्रों में वेद वाक्यों में आपके सिवा और किसका वरणानाता है और ना आपके कोई दूसरी शक्ति है जो इस विश्व को अग्यान रूपी बहयानक अंदकार से फूड मम्ता रूपी गड़े में खुब भठका रही है जहां राक्षास हो जहां सत्रू हो जहां एबने में आग लग रही हो समुद्र के मन्थ में जहां कहीं उपस्तित हो कर मिभिश्व की较तवह विश्वरी की तुरंत हमारी रक्षा कर ली इसी प्रकार नित्ती ही हमें शत्रों के भाय से बचाईए प्रसन्न होईए और जल्दी से छारे जगत के पाप नस्ट करिए पापों से उत्पन महा मारी आदी उपद्रहवी दूर हो हे देवी विश्व भर के दुख दूर करने वाली प्रणाम करने वाले हम पर प्रसन्न होईए तीनों लोकों के निवासियों से इर्तुती की गई मातेश्वरी सब लोकों को वड़ दी जिए देवी बोली हे देवगण मैं बढ़ देने को तयार हूँ मन चाहा वर मांग लो सं स्तव मनवंतर की 28 वियुक की आने पर शुम निशुम नामी दो महा देत्य पैदा हो जाएंगे तब मैं नंद गोप की ग्रहणी ये शोदा की गर्व से उतार लूँगी और विंद्याचल में जाकर निवास करूँगी फिर प्रत्वी पर महा भ्यंकरूप से उतार लेकर ब प्रत्वी नाम घोर देत्यों का भक्षण करके मेरे दाद भी अनार की फूलों की तरह लाल हो जाएंगे तब स्वर्ग में देवता प्रत्वी पर मनुष मेरी उस्तुति करते समय मुझे रक्त दंतिका कहेंगे उसके अनंतर जब प्रत्वी पढ़सो बढ़सो तक करेंगे है देवतागर उस समय सारे संसार को जब तक बढ़शा नहीं होगी तब तक अपने सरीर से उत्पन शाख द्वारा पालूंगी प्रत्वी पढ़शा कंबरी इस नाम से भी ख्यात हो जाओंगी वहां पर मैं एक दुर्गम नाम के दैत्त का बढ़द करूंगी फिर करेंगे तब मेरा नाम भीमा देवी विख्यात होगा फिर जब अरोन नामक दैत्तित्र लोकी में भाय एवं बाहदाय उपस्थित कर देगा तम्मेत्र लोकी की रक्षा के लिए छे पंजो वाले असंग के भ्रहमणों का रूप धरन करके उस महा असुर का वज़ करूंगी उस समय मुझे भ्रहमरी कहकर लोक सर्वताह मेरी उस्तुति करेंगे इसी प्रकार जब जब भी लोकों में दैत्तियों द्वारा बाधाय उपस्थित होगी तब तब मैं आउतार लेकर दैत्तियों का नाश करूंगी इतिसरी ग्यार्वा अध्याय समाप्त जै मातदी